दोस्तों, व्लादिमीर पुतिन ने हाल ही में कहा है कि वो न्यूक्लियर वेपन सप्लाई करेंगे Iran के अंदर। लेकिन क्या Iran के पास में खुद के न्यूक्लियर वेपन्स नहीं हैं, या फिर रशिया के पास में इतने ज्यादा वेपन्स हैं कि वो हर देश को सप्लाई कर सकता है? मैं आपको पहले एक बार मौजूदा स्थिति से वाकिफ कराता हूं कि आखिरकार चल क्या रहा है। आप लोग को पता है कि इसराइल और हमास का वॉर पहले से ही चल रहा है, लेकिन रिसेंटली क्या हुआ है, हमास के लीडर को Iran के अंदर मारा गया है और वो मारा किसके द्वारा गया है ये कंफर्म नहीं हो पाया था। उसके बाद में हमास का नया लीडर जो है वो भी अपॉइंट हो चुका है, लेकिन Iran ने अटैक करने के लिए ठान लिया है इसराइल के ऊपर। लेकिन क्या वाकई में Iran के पास में वो मॉडर्नाइज वेपन है जिससे वो इसराइल को हरा सके? इसीलिए Iran जो है वो इनडायरेक्ट तरीके से भी इसराइल के ऊपर अटैक करने के लिए तुला हुआ है। जैसे मैं आप लोगों को कुछ नाम गिनाता हूं, इनको हम लोग कह रहे हैं एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस। जैसे लेबनान के अंदर है हिजबुल्लाह, वहां से अटैक हो रहा है, हमास अटैक कर ही रहा है, हौती जो विद्रोही हैं वो यमन के अंदर हैं, इसका एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस जो है वो Iran के अंदर है। Iran की जो फोर्सेस हैं वो इनडायरेक्टली हेल्प कर रही हैं किन को, इन तमाम ग्रुप्स को, ताकि वो इसराइल के ऊपर अटैक कर सके। लेकिन अगर ज्यादा ही तेज अटैक करना हो, ज्यादा गंभीर सीरियस अटैक करना हो, तो Iran को किसी दूसरे देश की हेल्प लेनी पड़ेगी और इसमें पहला देश जो है वो रशिया है। हो सकता है कि कुछ दिनों के अंदर चाइना भी ये कह दे कि हम लोग Iran के अंदर न्यूक्लियर वेपन जो है वो भिजवा रहे हैं। लेकिन आखिरकार Iran ऐसा कर क्यों रहा है? इसके पीछे रीजन है कि यूएसए एक बहुत बड़ी ताकत जो है वो बनकर उभरा है। हम लोग ये कह सकते हैं कि यूएसए ने इसराइल का इस्तेमाल किया है एज ए पॉलिटिकल, कहीं ना कहीं अपना पावर दिखाने के लिए कि आखिरकार यूएसए कितना ताकतवर है। यूरोपियन कंट्रीज जो है वो भी आज इसराइल की मदद से मिडिल ईस्ट के अंदर पूरी तरीके से इंबैलेंस की कंडीशन जो है वो क्रिएट कर चुकी हैं। आप लोगों को थोड़ा अटपटा लगेगा कि क्या वाकई में इसराइल को एक कठपुतली की तरह इस्तेमाल किया गया है, और इसका आंसर है यस। पॉलिटिकली एक फायदा लेने के लिए यूएसए ने और कई यूरोपियन कंट्रीज ने इसराइल का फायदा लेना शुरू कर दिया है। लेकिन हम लोग बात करेंगे इस मुद्दे पर कि पुतिन जो है वो न्यूक्लियर वेपन्स को सप्लाई करने वाले हैं कहां पर, Iran के अंदर। देखिए, रशिया डिलीवरी जो कर रहा है, एडवांस एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो Iran को दे रहा है, और इसमें सबसे महत्वपूर्ण जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो है एस थ्री हंड्रेड। आप लोगों को पता होगा कि भारत ने रशिया से एस फोर हंड्रेड लिया है। एस फोर हंड्रेड का काम क्या है? भारत की जितनी भी अंतर्राष्ट्रीय सीमा है उसके ऊपर उसको तैनात किया गया है, ताकि अगर मान लीजिए कि पाकिस्तान और चाइना की तरफ से अटैक होता है तो हवा के अंदर ही उन तमाम मिसाइलों को मार गिराया जाए जो कि भारत के ऊपर हमला करने वाली हैं। वैसे ही मिसाइल जो है एयर डिफेंस सिस्टम वो रशिया जो है वो Iran को देने वाला है और कुछ हद तक दे भी चुका है। बहुत सारी जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो डिप्लॉयड भी हो चुकी हैं। लेकिन आखिरकार ये जो टाइज चल रही हैं, ये जो वेपन्स का एक्सचेंज चल रहा है, ये ऐसा कौन सा एग्रीमेंट है?
2001 के अंदर एक रशिया और Iran के बीच में एग्रीमेंट किया गया था। आप लोग देख सकते हैं what is the Russia Iran comprehensive agreement means for western security interest. 2001 के अंदर दोनों कंट्रीज के बीच में एक एग्रीमेंट किया गया था कि वो टेक्नोलॉजी जो है उनको शेयर करेंगे और ये एग्रीमेंट अगले 20 सालों तक चलने वाला था, मतलब 2020 तक। रिसेंटली न्यूज में आया था कि Iran और इजराइल जो है, Iran और रशिया, माफ कीजिएगा, Iran और रशिया जो है वो इसी एग्रीमेंट को रिन्यू करने वाले हैं और रिन्यू करने के लिए दोनों की मीटिंग जो है वो भी आप लोगों को जल्द ही जो है वो देखने को मिलेगी। In 2021, uh, 2001 Tehran and Moscow signed a 20 year comprehensive agreement. तो 2001 के अंदर अगले 20 साल के लिए एक कॉम्प्रिहेंसिव एग्रीमेंट जो है वो साइन किया गया था। अब दोनों एग्री हो चुके हैं कि वो इस एग्रीमेंट को अब रिन्यू करेंगे, मतलब और ज्यादा टेक्नोलॉजी और वेपन जो है वो सप्लाई किए जाएंगे। आप लोग हमारे 10,000 बैच के साथ में जरूर जुड़िएगा। 10,000 एमसीक्यू मैं सॉल्व करवाने वाला हूं, वो हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमी और साइंस से होने वाले हैं। आप लोग जो भी वनडे एग्जाम देने वाले हैं, एनटीपीसी का एग्जाम देने वाले हैं, रेलवे का एग्जाम देने वाले हैं, वहां पर ये एमसीक्यू आपकी बहुत मदद करेंगे। जीके और जीएस के अंदर जितने भी क्वेश्चन आने वाले हैं मैं पूरे आप लोगों को कवर करवाऊंगा। टॉपिक वाइज आपको डिटेल सॉल्यूशन करवाऊंगा। हर डायमेंशन के अंदर हम लोग क्वेश्चंस को कवर करेंगे। 12 अगस्त से हमारा ये बैच जो है वो शुरू होने जा रहा है और अगर आप लोग अभी इसके अंदर एनरोल करते हैं तो आप लोगों को इसमें 50% डिस्काउंट मिलेगा। 10,000 कूपन कोड आप लोगों को यूज करना है। बड़ा जबरदस्त बैच है। अगर आप लोग जीके जीएस के ऊपर फोकस करना चाहते हैं तो आप लोग जरूर ज्वाइन कीजिएगा। 75 डेज का हार्ड चैलेंज है कि आप लोग पोर्नोग्राफी से कैसे बचे रहें। पोर्नोग्राफी आपके सबकॉन्शियस माइंड को बड़ा डिस्टर्ब करती है, आपको स्टडीज नहीं करने देती है, साथ में आप बिजनेस में अच्छा नहीं कर पाते हैं। तो मेरी 75 टेक्निक्स हैं, उनका इस्तेमाल करके आप लोग पोर्नोग्राफी से दूर हट सकते हैं। आप लोग एक्सेप्ट कीजिए 75 डेज के हार्ड चैलेंज को, ताकि आप लोग पोर्नोग्राफी से कहीं ना कहीं दूर हट जाएं। चलिए बात करते हैं विश्व के अंदर किस किस के पास में न्यूक्लियर वेपन्स है। आप लोग देख सकते हैं कि जो यूरोपियन कंट्रीज हैं इनके पास में भर भर कर जो है वो न्यूक्लियर वेपन्स हैं। वहीं पर यूएसए के पास में, कनाडा के पास में, इसके, इसके बाद में मैक्सिको है, ठीक है, ब्राजील है। फिर यहां पर देखिए रशिया के पास में भी न्यूक्लियर वेपन्स हैं। लेकिन बहुत कम अफ्रीकन कंट्रीज हैं जिनके पास में न्यूक्लियर वेपन है। एकमात्र साउथ अफ्रीका ऐसा कंट्री है जिसके पास में न्यूक्लियर वेपन है। मिडिल ईस्ट के अंदर अगर हम लोग जाएं तो मिडिल ईस्ट के अंदर रिसेंटली टाई हुआ है रशिया और Iran के बीच में कि वो न्यूक्लियर वेपन सप्लाई करेंगे। लेकिन आखिरकार इसके अंदर कौन-कौन से वेपन जो है वो शामिल होंगे। सबसे पहली बात तो यह है कि रशिया जो है वो ट्रांसफर करने वाला है Iskander missile, Iskander missile system, और दूसरा है Murmansk, Murmansk B N E W S. ये दो एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो रशिया देने वाला है Iran को। तो सबसे पहला हम लोग देखते हैं कि इस्कंदर आखिरकार क्या है।
ये इसके अंदर की इमेज है, इसके अंदर में आप लोग देख सकते हैं कि मिसाइल्स यहाँ पर लगी हुई है और एक पूरा का पूरा एयर डिफेंस सिस्टम है। इसमें इतनी क्षमता है कि लगभग 280 किलोमीटर तक ये वार कर सकता है, इतनी जबरदस्त पावर इसके अंदर है। तो शॉर्ट रेंज मिसाइल जो है, यानी कि mobile short range ballistic missile ये लॉन्च कर सकता है और लगभग हम लोग कह सकते हैं कि 400 केजी के आसपास में पेलोड जो है वो कैरी कर सकता है। एक बार में अगर ये यानी कि अटैक करे तो लगभग 230 से 280 किलोमीटर तक ये क्या कर सकता है, वॉर यहाँ पर कर सकता है, मतलब वॉर हेड को वहाँ पर पहुँचा सकता है। चाहे बैलिस्टिक मिसाइल हो या फिर क्रूज मिसाइल हो, दोनों को ये क्या कर सकता है, छोड़ सकता है। इसके बाद में अगर हम लोग दूसरे की बात करें जिसका नाम है मरमांस्क, तो मरमांस्क जो है वो कुछ इस तरीके से आप लोगों को दिखाई देता है। ये मरमांस्क है। मरमांस्क बेसिकली क्या काम करेगा कि ये एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। अगर मान लीजिए कि कोई भी एयरक्राफ्ट अगर आसमान में है तो उसको डिटेक्ट करेगा, क्योंकि वो तो स्टेल्थ होता है, छिपने की ताकत उसके अंदर होती है। तो ये जो टेक्नोलॉजी है उसको ढूंढ निकालती है और वहीं पर जो है उसका सफाया कर देती है। तो ये जो दो एयर डिफेंस सिस्टम है ये बेसिकली क्या होने वाले हैं, पहुँचने वाले हैं किसके पास में, Iran के पास में। लेकिन इनको पहुँचाने के लिए एक एयरक्राफ्ट जो है उसका इस्तेमाल किया जाएगा, जो कि है आई यानी कि one L seventy six military transport aircraft है। इसका इस्तेमाल करते हुए पहुँचाया जाएगा कहाँ पर, Iran के अंदर। इस न्यूज को आप लोग ध्यान से देखिए। बीबीसी की न्यूज है कि पुतिन थ्रेट्स, यानी कि पुतिन जो है वो हमेशा डराते रहते हैं कि मेरे पास में न्यूक्लियर वेपन्स हैं, लेकिन आखिरकार रशिया के पास में न्यूक्लियर वेपन्स हैं कितने कि वो और देशों को सप्लाई कर रहा है। इसमें आप लोग देखिए कि ये जो ब्लू कलर में आप लोग को दिखाई दे रहा है ये रशिया ने स्टोर कर रखे हैं, और रेड में जो आप लोग को दिखाई दे रहा है ये डिप्लॉयड कर रखे हैं, मतलब तैयार है हमला करने के लिए। ऐसे जो हथियार हैं इनकी संख्या है ग्यारह सौ पिचासी। Intercontinental ballistic missile, intercontinental ballistic missile हम लोग उनको कहते हैं जिनकी क्षमता 5000 किलोमीटर से ऊपर होती है। उसके बाद में है submarine launch ballistic missile, submarine से लॉन्च कर सकते हैं। इसमें लगभग इन्होंने इतनी जो है स्टोर कर रखी है और उससे ज्यादा इन्होंने डिप्लॉयड कर रखी है 800 के आसपास में टोटल ये है। Air launch from nuclear bombs, मतलब बेसिकली अगर न्यूक्लियर बॉम्ब्स को लॉन्च करना है तो हवा में ही लॉन्च कर सकते हैं। ऐसे इसके इनके पास में 580 वेपन्स हैं और टोटल अगर हम लोग करें कहें तो 5977 मतलब 5977 न्यूक्लियर वॉर हेड्स जो हैं वो रशिया के पास में है। इनमें से इन्होंने लगभग 1500 के आसपास क्या कर दिए हैं, रिटायर भी कर दिए हैं। मतलब हम लोग ये तो कह सकते हैं कि रशिया के पास में न्यूक्लियर वेपन्स जो है वो भर भर के हैं। अगर वो किसी कंट्री को चाहे तो सप्लाई भी कर सकता है, जिस तरीके से वो Iran को सप्लाई कर रहा है। इसके बाद में हम लोग देख लेते हैं Iran के हालात। क्या Iran के पास में खुद के न्यूक्लियर वेपन्स नहीं है? देखिए, Iran ने जब भी न्यूक्लियर वेपन्स डेवलप करने की बात कही है तो न्यूक्लियर वेपन्स के लिए हमको यूरेनियम के यूज पड़ती है। यूरेनियम जो है, यूरेनियम 235 उसको हम लोग यूज करते हैं। लेकिन यूरेनियम को अगर आपने एनरिच किया है तो एनरिच करने के बाद ही वो वेपन्स के अंदर काम में आ सकता है।
लेकिन Iran जो है उसने जब भी कोशिश की है न्यूक्लियर वेपन्स को डिजाइन करने के लिए, तब तब उसके वहां पर क्या हुआ है, एक एजेंसी वहां पर पहुंचती है जो कि इंटरनेशनल एटॉमिक एजेंसी है, और वो इंस्पेक्ट करती है कि अगर कोई देश मान लीजिए कि यूरेनियम का यूज कर रहा है एनरिच करके, तो फिर उसको रोकती है क्योंकि उसने एनपीटी के ऊपर हस्ताक्षर नहीं कर रखे हैं। तो Iran भी जब भी ऐसी कोई प्रैक्टिस करता है तो आईएईए, आईएईए जिसका हेडक्वार्टर मॉन्ट्रियल कनाडा के अंदर है, वो वहां पर पहुंच जाती है इंस्पेक्ट करने के लिए, और उसने ये पाया था कि 83.7% के आसपास में एनरिच यूरेनियम को कर सका, कर चुका है। इसलिए Iran जो है वो बहुत अभी हम लोग कह सकते हैं क्लोज है, है ना, न्यूक्लियर वेपन को बनाने में, लेकिन ओपनली कभी भी जो है इसने ये चीज एक्सेप्ट नहीं की है कि मेरे पास में न्यूक्लियर वेपन है। हाँ, हो सकता है कि बैक टू बैक जो है वो अंडरग्राउंड होकर इसने कई बार न्यूक्लियर वेपन जो है वो बना लिए हैं, लेकिन ओपनली कभी भी कहता नहीं है कि Iran की मैंने न्यूक्लियर वेपन जो है वो डिजाइन कर लिए हैं। देखिए, अभी जो दौर चल रहा है, अभी ग्रुप्स बनाने का दौर चल रहा है। अलग-अलग कंट्री जो है वो अपने अपने ग्रुप जो है वो बना रही है। जैसे रशिया है, चाइना है, है ना, नॉर्थ कोरिया है, ये अपना एक ग्रुप बना रहे हैं। फिर साउथ कोरिया है, जापान है, यूएसए है, कनाडा है, यू-, यूरोपियन कंट्रीज हैं, ये अपना एक ग्रुप जो है वो बना रहे हैं क्योंकि ताकि अगले मान लीजिए वर्ल्ड वॉर थ्री होता है तो उसमें कैसे जो है वो आगे जाकर अपना ग्रुपिंग जो है वो ये कर सकते हैं। तो अब Iran के पास में भी न्यूक्लियर वेपन होंगे, लेकिन जो बाइडन का कहना है कि Iran जो है वो कभी भी जवाबी कार्रवाई नहीं करेगा, वो अटैक नहीं करेगा। तो हो सकता है कि जो बाइडन की ये भविष्यवाणी कहीं ना कहीं गलत भी साबित हो सकती है। चलिए, आपका क्या कहना है मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। आप लोग हमारे 10,000 एमसीक्यू बैच के साथ में जरूर जुड़िएगा। जो भी वन डे एग्जाम आप लोग देने वाले हैं, अगर वाकई में सीरियस हैं उस एग्जाम को निकालने के लिए, तो आप लोग इस बैच को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। कूपन कोड 10,000 यूज करके आप लोग डिस्काउंटेड प्राइस में इसको अवेल कर सकते हैं। 12 अगस्त से हमारा बैच जो है वो शुरू होने के लिए जा रहा है। 75 डेज का हार्ड चैलेंज भी आप लोग जरूर ज्वाइन कीजिए। अगर आप लोग पोर्नोग्राफी से छुटकारा पाना चाहते हैं तो 75 टेक्निक्स और इसके साथ में 75 रियल स्टोरीज जो है वो भी मैंने इसके इसमें कवर की है। तो मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you, जय हिंद।